रुझान पर तो मैं कभी विश्लेषण करता नहीं हूँ। आएँगे परिणाम, मैं बहत्तर घंटा जितना घंटा अड़तालीस घंटा का इंतजार ही कर लेंगे, परिणाम देखेंगे और फिर लोगों की मेहनत, वहाँ के लोगों का झुकाव सारा स्पष्ट हो जाएगा।
आज मजदूर भी वापस आ रहे हैं जो फंसे हुए थे उत्तराखंड से।
आ, वो बहुत मैं सबसे पहले उनके पीछे जो लोग, जिन लोगों ने भी सत्रह दिन मेहनत किया, आठ दिन जितना दिन का रहा उनका, जो एक गंभीर परिस्थिति से वो बाहर निकले हैं, जहाँ पर परिवार या फिर वो खुद उनके बयान को मैंने सुना, जिन्होंने ये अपना ये तोड़ दिया था कि शायद मैं बाहर निकल पाऊँगा, लेकिन जिन लोगों ने दिन रात मेहनत करके इनको बाहर निकाला, मैं उनके एक छोटा सा पत्थर हटाने वाले के प्रति भी आभार व्यक्त करता हूँ कि आज जो भी हैं ये सांस ले रहे हैं या फिर इस परिस्थिति से बाहर निकले, तो उन मेहनत कश लोग जिन्होंने इस अभियान को चलाया उनको बधाई देते हैं और उनके प्रति आभार व्यक्त करते हैं।
चार्टर्ड प्लेन से मजदूरों को।
इतना फोटो खिंचा लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है। ये महकमा आपने भी देखा होगा, कोविड के समय भी इसी तरह से मजदूर को हमारे लेह लद्दाख में काम करने वाले मजदूर आए थे। आज उस मजदूर का एड्रेस मैं सरकार से पूछता हूँ, बता पाएंगे क्या आप? ये शो मैं हमेशा कर रहा हूँ, शोबाजी से आप मीडिया और अखबार के माध्यम से सुर्खियाँ बटोर सकते हैं और अपनी पीठ अपने थपथपा सकते हैं, बट रियलिटी में वो मजदूर वहाँ गए क्यों थे, क्या परिस्थिति ऐसी बनी कि वहाँ जाके काम करना पड़ा? वहाँ कोई टेक्निकल लोग बन के नहीं गए थे, बल्कि एक सादा सीधे मजदूर के रूप में गए थे, रोजी रोटी के लिए गए थे। मुख्यमंत्री को इन सबसे बाहर निकल के तय करना होगा कि आठ लाख मजदूर जो प्रदेश के बाहर काम कर रहे हैं वो वहां ना जाएं और उनके लिए इस प्रदेश के अंदर रोजगार का सृजन हो, तब जाके कह पाएंगे कि उनके बारे सोचा जा रहा है।
श्रम मंत्री तो कहते हैं शौक से कोई जाएगा तो हम कैसे रोक पाएंगे, हमारे पास काम नहीं है, पैसा है।
सो श्रम मंत्री इन विषयों पर कितना गंभीर है कि एक मंत्री को इस तरह से बयान देना उचित लगता है। ये ये अगर साढ़े आठ लाख जो लोग बाहर हैं, जो सीधे सीधे मजदूरी के लिए गए हैं, जो मैं हमेशा कहता हूँ एक लाख से ज़्यादा लोग केवल दिल्ली में हैं, और वो दिल्ली में है जो केवल महिला कुक या दाई बनकर कहीं काम कर रही है, वो शौक से नहीं गई है। कोई माँ अपनी बेटी को शौक से वहाँ नहीं भेजा है। उनके लिए गांव में ठहराव, उसके शहर में ठहराव, उसके ब्लॉक में ठहराव का कोई हमारे पास आधार नहीं है। इस कारण ये पलायन हो रहा है, पहले भी और आज भी।
ठीक।